अस्सलामुअलैकुम, आप सबको मेरे चैनल पे खुश आमदीद। आज मैं आप लोगों के लिए bento cake की आइसिंग की और डेकोरेशन की रेसिपी लेकर आई हूँ। ये चॉकलेट फ्लेवर में मैंने बनाया है, दो अंडों से एक केक तैयार किया है चॉकलेट फ्लेवर का। यहाँ पर मैंने केक को ना सोक कर लिया और फिर मैंने विप करी क्रीम और उसके अंदर बिल्कुल लाइट पिंक कलर ऐड कर दिया और यहाँ पर मैं जो है ना इसको बीच में इसके लेयर्स कर रही हूँ। यहाँ पर मैंने जो है चॉकलेट सिरप ऐड करा है। चॉकलेट सिरप जब आप क्रीम के ऊपर ऐड करेंगे ना तो इससे बहुत अच्छा फ्लेवर आता है केक में। ऊपर की लेयर जो है उसको भी सोक कर लेंगे और इस तरह से इसकी आइसिंग हम शुरू कर देंगे। बिल्कुल लाइट पिंक कलर का केक मैंने ये तैयार किया था और चॉकलेट फ्लेवर का करा था। आप इसको वनीला में भी तैयार कर सकते हैं, वनीला में भी इसका टेस्ट बहुत अच्छा आता है। अब यहाँ पर ना मैंने थोड़ी सी जो क्रीम अलग कर ली थी उसके अंदर मैंने रेड कलर मिक्स करा और यहाँ पर मैं इस तरह से इसको बग़ैर नोज़ल के ना बस आगे से कट करी मैंने पाइपिंग बैग को और इस तरह से इसके चेरी बना दी है मैंने रेड कलर की। और फिर मैंने थोड़ी सी क्रीम में ग्रीन कलर ऐड करा और इस तरह से हम इसकी यहाँ पर स्टिक्स जो है ना वो बना देंगे। तो ये बहुत ही अच्छी सी डेकोरेशन इसकी हो गई, बहुत ही प्यारा और ख़ूबसूरत लग रहा है माशाल्लाह केक। साइडों में भी जो है ना मैंने इसी तरीके से चेरीज़ बना दी थी और उसकी स्टिक्स बना दी थी। तो ये देखें जी माशाल्लाह हमारा जो है केक bento cake तैयार हो गया है पिंक कलर में चेरीज़ की डेकोरेशन के साथ। बहुत ही पसंद आया मेरी फैमिली को ये केक और बच्चे जो हैं वो तो बहुत ही पसंद करते हैं इस तरह की डेकोरेशंस को। अच्छा, यहाँ पर मैं दूसरा केक तैयार कर रही हूँ, ये भी जो है bento cake ही है। इसको भी मैंने चॉकलेट फ्लेवर में ही तैयार किया। यहाँ पर मैंने जो है ना आइसिंग का कलर चेंज कर लिया, लाइट पर्पल रखा है और ये थोड़ा सा मेल्ट हो रहा था तो फिर मैंने इसको थोड़ी देर फ्रिज में रखा तो ये सेट हो गया। उसके ऊपर मैंने चॉकलेट सिरप ऐड करा और ऊपर की लेयर को भी यहाँ पर हम हम सोक कर लेंगे। अच्छा, ये जो है ना कलर ये बहुत ज़्यादा लिक्विड ही हो रहा था तो इस वजह से मैंने इसको यहाँ पर मैंने इसका पहले क्रम कोट करूँगी। क्रम कोट करने से ये हो गया कि मुझे आसानी हो गई इसकी फ़ाइनल जो है ना आइसिंग करने में। तो इसी तरीके से अगर आपको जो है परेशानी होती है तो पहले आप क्रम कोट कर लिया करें और थोड़ी देर उसको फ्रिज में रख दिया करें। और कलर्स को भी ना कलर्स ऐड करके थोड़ी देर जो है ना उसको फ्रिज में रखेंगे तो आपके कलर भी बहुत अच्छे से सेट हो जाते हैं। यहाँ पर मैंने स्टार नोज़ल ले ली और जो पिंक कलर था ना उस वाले केक का मेरे, उसको मैंने पाइपिंग बैग में शिफ्ट करा और इस तरीके से मैंने इसके ऊपर डेकोरेशन कर ली। छोटे छोटे फ्लावर्स बना दिए और साइड में छोटी छोटी सी जो है ना कलियाँ सी डेकोरेशन कर ली मैंने डेकोरेशन। अब ये मेरे पास एक ब्रश है, उससे मैंने साइडों में इस तरह से ना लाइनों का इफ़ेक्ट दे दिया। इसको हमने कट करा और ये देखें जी माशाल्लाह हमारे दोनों केक जो है ना वो बनकर तैयार हो गए, पर्पल भी और लाइट पिंक कलर का भी। उम्मीद करती हूँ आपको मेरी दोनों डेकोरेशन बहुत पसंद आई होंगी। अगर पसंद आई हैं तो प्लीज़ लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। टेक केयर, अल्लाह हाफिज़।